Please share, subscribe and comment. देवियों और सज्जनों, आज मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद, क्योंकि हम विज्ञान के सबसे गहन सिद्धांतों में से एक सामान्य सापेक्षता के माध्यम से एक आकर्षक यात्रा पर निकल रहे हैं। एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहां वास्तविकता का ताना-बाना खुद ही झुकता और फैलता है, जहां समय धीमा और तेज हो जाता है ऊपर, और जहां तारे और ब्लैक होल जैसी विशाल वस्तुएं अंतरिक्ष के सार में तरंगें पैदा करती हैं। यह दुनिया मौजूद है और यह हमारे चारों ओर है। General Relativity का विकास 1915 में अल्बर्ट आइंस्टीन के प्रतिभाशाली दिमाग द्वारा किया गया था। आइंस्टीन से पहले हम आइजैक न्यूटन द्वारा प्रस्तुत गुरुत्वाकर्षण के नियमों पर भरोसा करते थे, जो रोजमर्रा के अनुभवों के लिए अच्छा काम करता था, लेकिन जब कुछ ब्रह्मांडीय घटनाओं की व्याख्या करने की बात आती थी तो यह विफल हो जाता था। आइंस्टीन के सिद्धांत ने गुरुत्वाकर्षण को एक बल के रूप में नहीं, बल्कि अंतरिक्ष समय की वक्रता के रूप में वर्णित करके सब कुछ बदल दिया। अब आइए इस अविश्वसनीय कहानी पर गौर करें कि यह क्रांतिकारी सिद्धांत कैसे अस्तित्व में आया, इसने किन प्रमुख अवधारणाओं को पेश किया और इससे कितनी आश्चर्यजनक खोजें हुईं। पृष्ठभूमि इतिहास। सामान्य सापेक्षता को समझने के लिए हमें समय में एक कदम पीछे जाने की आवश्यकता है। 1687 में आइजैक न्यूटन ने सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण का अपना नियम तैयार किया। उन्होंने प्रस्तावित किया कि ब्रह्मांड में प्रत्येक वस्तु अपने द्रव्यमान के आनुपातिक और व्युत्क्रमानुपाती बल के साथ प्रत्येक अन्य वस्तु को आकर्षित करती है। उनके बीच की दूरी के वर्ग तक यह नियम अभूतपूर्व था और इसने गिरते सेब से लेकर ग्रहों की कक्षाओं तक सब कुछ समझाया। लेकिन 19वीं सदी के अंत तक वैज्ञानिकों को विसंगतियां नजर आने लगीं। इनमें से सबसे प्रसिद्ध हमारे सौर मंडल के सबसे भीतरी ग्रह बुध की अनोखी कक्षा थी। बुध की कक्षा न्यूटोनियन भविष्यवाणियों से मेल नहीं खाती, यह संकेत देती है कि गुरुत्वाकर्षण में न्यूटन के समीकरणों से कहीं अधिक कुछ है। अल्बर्ट आइंस्टीन दर्ज करें। 1905 में उन्होंने विशेष सापेक्षता का अपना सिद्धांत प्रकाशित किया, जिसने यह विचार प्रस्तुत किया कि भौतिकी के नियम सभी गैरत्वरक पर्यवेक्षकों के लिए समान हैं और प्रकाश की गति स्थिर है, चाहे पर्यवेक्षक की गति कुछ भी हो।
यह उनके अधिक व्यापक सिद्धांत, सामान्य सापेक्षता की दिशा में एक कदम था। 1915 में दस वर्षों के गहन परिश्रम और गहन चिंतन के बाद आइंस्टीन ने सामान्य सापेक्षता का अपना सिद्धांत दुनिया के सामने प्रस्तुत किया। उन्होंने प्रस्तावित किया कि सूर्य जैसी विशाल वस्तुएँ अपने चारों ओर अंतरिक्ष समय को मोड़ती हैं और इस वक्रता को हम गुरुत्वाकर्षण के रूप में देखते हैं। यह दूरी पर कार्य करने वाले बल के रूप में गुरुत्वाकर्षण के न्यूटन के विचार से एक मौलिक विचलन था। डेविड हिल्बर्ट, कार्ल श्वार्ज़चाइल्ड और आर्थर एडिंगटन जैसी प्रमुख हस्तियों ने आइंस्टीन के सिद्धांत के विकास और सत्यापन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। श्वार्ज़चाइल्ड ने आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरणों का पहला सटीक समाधान खोजा, जिसमें एक गोलाकार द्रव्यमान के आसपास के स्पेसटाइम का वर्णन किया गया, जिससे ब्लैक होल की अवधारणा सामने आई। एडिंगटन के 1919 के सूर्य ग्रहण देखने के अभियान ने General Relativity द्वारा भविष्यवाणी की गई प्रकाश के झुकाव की पुष्टि की, जिससे आइंस्टीन को दुनिया भर में प्रसिद्धि मिली। गणितीय पृष्ठभूमि और विकास। अब सामान्य सापेक्षता के गणितीय आधार के बारे में बात करते हैं। चिंता न करें, हम इसे सरल रखेंगे। इसके मूल में सिद्धांत गणित की एक शाखा का उपयोग करता है, जिसे टेंसर calculus कहा जाता है, जो स्पेसटाइम की वक्रता का वर्णन करने में मदद करता है। स्पेसटाइम को एक लचीले कपड़े के रूप में कल्पना करें। जब आप इस कपड़े पर गेंद जैसी कोई भारी वस्तु रखते हैं तो यह एक डिप बनाता है। पास में रखी छोटी वस्तुएँ भारी वस्तु की ओर लुढ़केंगी, इसलिए नहीं कि उन्हें किसी बल द्वारा खींचा जा रहा है, बल्कि इसलिए कि वे डुबकी द्वारा बनाए गए घुमावदार पथ का अनुसरण कर रही हैं। यह सामान्य सापेक्षता का सार है। वस्तुएँ द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा बनाए गए स्पेसटाइम में वक्र के साथ चलती हैं। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण गणितीय उपकरण हैं जो इस वक्रता का वर्णन करते हैं। ये समीकरण जटिल हैं, लेकिन वे अनिवार्य रूप से जो कहते हैं वह यह है कि पदार्थ स्पेसटाइम को बताता है कि कैसे वक्र होना है और घुमावदार स्पेसटाइम पदार्थ को बताता है कि कैसे आगे बढ़ना है। यह ज्यामिति और भौतिकी के बीच एक सुंदर परस्पर क्रिया है। इन समीकरणों को विकसित करना आसान नहीं था। 1907 में आइंस्टीन ने पहली बार यह विचार पेश किया कि मुक्त रूप से गिरने वाली वस्तुओं पर कोई गुरुत्वाकर्षण बल नहीं लगता है, जिसे उन्होंने तुल्यता सिद्धांत कहा।
यह सिद्धांत उनके सिद्धांत की आधारशिला बन गया। 1911 तक आइंस्टीन ने भविष्यवाणी की थी कि दूर के तारों से प्रकाश सूर्य जैसी विशाल वस्तु के पास से गुजरते समय मुड़ जाएगा। यह एक साहसिक भविष्यवाणी थी, लेकिन इसे साबित करने में कई साल लग जाएंगे। 1915 में आइंस्टीन ने आखिरकार सामान्य सापेक्षता का पूरा सिद्धांत प्रस्तुत किया। कुछ ही समय बाद प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मन सेना में कार्यरत कार्ल श्वार्ज़चिल्ड ने आइंस्टीन के समीकरणों का सटीक समाधान ढूंढ लिया। इस समाधान ने एक गोलाकार गैरघूर्णन द्रव्यमान के चारों ओर अंतरिक्ष समय का वर्णन किया, जिससे उस अवधारणा की ओर अग्रसर हुआ जिसे अब हम ब्लैक होल कहते हैं। आइंस्टीन के समीकरणों का जल्द ही परीक्षण किया गया। 1919 में एक सूर्य ग्रहण के दौरान आर्थर एडिंगटन के अभियान ने सूर्य द्वारा तारों के प्रकाश के झुकाव को देखा, जिससे आइंस्टीन की भविष्यवाणी की पुष्टि हुई और सामान्य सापेक्षता की आश्चर्यजनक मान्यता प्रदान की गई। प्रायोगिक अवलोकन। पिछले कुछ वर्षों में कई प्रयोगों द्वारा सामान्य सापेक्षता का परीक्षण और पुष्टि की गई है। पहली बड़ी पुष्टि आर्थर एडिंगटन के 1919 अभियान से हुई, जिसमें सूर्य ग्रहण के दौरान तारों की रोशनी का झुकाव देखा गया। यह आइंस्टीन के लिए और स्वीकृति के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण था उनके सिद्धांत का। 1959 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय में पाउंडरेब का प्रयोग ने सामान्य सापेक्षता की एक और भविष्यवाणी की पुष्टि की, गुरुत्वाकर्षण रेडशिफ्ट। इस प्रयोग से पता चला कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकलते ही प्रकाश अपनी ऊर्जा खो देता है और इस प्रकार रंग बदल लेता है। सामान्य सापेक्षता के लिए सबसे सम्मोहक सबूतों में से एक हुल्स-टेलर बाइनरी पल्सर से आया है, जिसे एक सौ सत्तानवे में खोजा गया था। इस प्रणाली में दो न्यूट्रॉन तारे एक दूसरे की परिक्रमा करते हैं। जैसा कि आइंस्टीन ने भविष्यवाणी की थी, गुरुत्वाकर्षण तरंगों के उत्सर्जन के कारण समय के साथ उनकी कक्षाएं धीरे-धीरे सिकुड़ती जाती हैं। गुरुत्वाकर्षण तरंगों के इस अप्रत्यक्ष प्रमाण के कारण 1999 में रसेल हुल्स और जोसेफ टेलर को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला। फिर 2015 में LIGO laser interferometer gravitation wave observatory ने एक अभूतपूर्व खोज की। पहली बार गुरुत्वाकर्षण तरंगों का सीधे पता लगाया गया। दो ब्लैक होल की टक्कर के कारण अंतरिक्ष समय में इन तरंगों ने खगोल विज्ञान के एक नए युग की शुरुआत की, जिससे हमें ब्रह्मांड को पूरी तरह से नए तरीके से देखने का मौका मिला। सामान्य सापेक्षता हमारी रोजमर्रा की तकनीक में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
उदाहरण के लिए, जीपीएस उपग्रहों का सटीक समय, सटीक स्थान डेटा प्रदान करने के लिए विशेष और सामान्य सापेक्षता दोनों के प्रभावों को ध्यान में रखना चाहिए। इन सुधारों के बिना हमारे जीपीएस सिस्टम कई किलोमीटर तक बंद रहेंगे, जहां सामान्य सापेक्षता विफल हो जाती है। हालांकि सामान्य सापेक्षता अविश्वसनीय रूप से सफल रही है, यह सही नहीं है। ऐसी स्थितियां हैं जहां यह टूट जाती है और इन सीमाओं को समझना भौतिकी के भविष्य के लिए महत्वपूर्ण है। एक महत्वपूर्ण सीमा ब्लैक होल के अंदर क्या होता है, इसका वर्णन करने में सिद्धांत की असमर्थता है। ब्लैक होल के केंद्र में अनंत घनत्व का एक बिंदु होता है, जिसे विलक्षणता कहा जाता है। यहाँ स्पेसटाइम की वक्रता अनंत हो जाती है और भौतिकी की हमारी वर्तमान समझ विफल हो जाती है। एक और बड़ी चुनौती यह है कि सामान्य सापेक्षता क्वांटम यांत्रिकी के साथ अच्छी तरह से काम नहीं करती है, वह सिद्धांत जो सबसे छोटे पैमाने पर कणों के व्यवहार का वर्णन करता है। दोनों सिद्धांत अपने अपने क्षेत्र में अविश्वसनीय रूप से सफल हैं, लेकिन वे मौलिक रूप से असंगत हैं। इसने भौतिकविदों को क्वांटम गुरुत्व के एक एकीकृत सिद्धांत की खोज करने के लिए प्रेरित किया है, जो एक ही ढांचे के भीतर प्रकृति की सभी शक्तियों का वर्णन कर सकता है। भौतिकी के इन दो स्तंभों में सामंजस्य बिठाने के प्रयासों से कई दिलचस्प सिद्धांत सामने आए हैं। उदाहरण के लिए, स्ट्रिंग सिद्धांत बताता है कि ब्रह्मांड के मूलभूत निर्माण खंड बिंदु जैसे कण नहीं हैं, बल्कि छोटे, कंपन करने वाले तार हैं। एक अन्य दृष्टिकोण लूप क्वांटम ग्रेविटी स्पेसटाइम को स्वयं निर्धारित करने का प्रयास करता है। दोनों सिद्धांत अभी भी विकास में हैं और उनकी वैधता निर्धारित करने के लिए प्रयोगात्मक साक्ष्य की आवश्यकता है। सामान्य सापेक्षतावाद को भी कुछ ब्रह्मांडीय घटनाओं की व्याख्या करने में संघर्ष करना पड़ता है। डार्क मैटर, जो ब्रह्मांड का लगभग 27 परसेंट हिस्सा है, और डार्क एनर्जी, जो लगभग अड़सठ परसेंट है, दोनों रहस्यमय घटक हैं जिन्हें सामान्य सापेक्षता पूरी तरह से समझा नहीं सकती है। ये पदार्थ ब्रह्मांड की संरचना और विस्तार को प्रभावित करते हैं, लेकिन उनकी वास्तविक प्रकृति आधुनिक भौतिकी में सबसे बड़े प्रश्नों में से एक बनी हुई है। इन चुनौतियों के बावजूद सामान्य सापेक्षता ब्रह्मांड की हमारी समझ की आधारशिला बनी हुई है। इसने अपने ऊपर डाले गए हर प्रायोगिक परीक्षण को पास कर लिया है और गुरुत्वाकर्षण संबंधी घटनाओं का सटीक विवरण प्रदान करना जारी रखा है।
सामान्य सापेक्षता और क्वांटम यांत्रिकी को एकजुट करने वाले सिद्धांत को खोजने की खोज आज विज्ञान की सबसे रोमांचक सीमाओं में से एक है। महत्वपूर्ण अवधारणाएँ। आइए इसकी सुंदरता और सुंदरता को समझने के लिए सामान्य सापेक्षता की कुछ प्रमुख अवधारणाओं पर गौर करें। सबसे पहले हमारे पास स्पेसटाइम की अवधारणा है। अंतरिक्ष और समय को अलग-अलग संस्थाओं के रूप में सोचने के बजाय सामान्य सापेक्षता उन्हें चार आयामी सातत्य में जोड़ती है। स्पेसटाइम को एक लचीले कपड़े के रूप में चित्रित करें। तारे और ग्रह जैसी विशाल वस्तुएँ इस कपड़े में ढलान और वक्र बनाती हैं और छोटी वस्तुएँ इन वक्रों के साथ चलती हैं। इसे ही हम गुरुत्वाकर्षण के रूप में समझते हैं। अगला तुल्यता सिद्धांत है। आइंस्टीन ने प्रस्तावित किया कि गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव त्वरण के प्रभाव से अप्रभेद्य हैं। कल्पना कीजिए कि आप अंतरिक्ष में एक लिफ्ट में हैं। यदि लिफ्ट तेजी से ऊपर की ओर बढ़ने लगे तो आपको ऐसा महसूस होगा कि कोई बल आपको फर्श पर धकेल रहा है, जैसे कि आप पृथ्वी पर खड़े हों। यह सिद्धांत एक महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि थी जिसने आइंस्टीन को सामान्य सापेक्षता विकसित करने के लिए प्रेरित किया। स्पेसटाइम की वक्रता एक और मौलिक विचार है। द्रव्यमान और ऊर्जा के कारण अंतरिक्ष समय वक्र हो जाता है और यह वक्रता वस्तुओं की गति को प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए, ग्रहों के सूर्य की परिक्रमा करने का कारण यह है कि वे सूर्य की विशाल उपस्थिति द्वारा बनाए गए अंतरिक्ष समय में घुमावदार पथों का अनुसरण कर रहे हैं। सामान्य सापेक्षता की सबसे प्रसिद्ध भविष्यवाणियों में से एक ब्लैक होल का अस्तित्व है। ये अंतरिक्ष समय के क्षेत्र हैं जहाँ वक्रता इतनी चरम हो जाती है कि कुछ भी, यहाँ तक कि प्रकाश भी, बच नहीं सकता है। ब्लैक होल को एक बार पूरी तरह से सैद्धांतिक माना जाता था, लेकिन अब हमारे पास मजबूत अवलोकन संबंधी सबूत हैं कि वे मौजूद हैं। बढ़ते पदार्थ से एक्सरे उत्सर्जन और ब्लैक होल विलय से गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने जैसी घटनाओं के लिए धन्यवाद। एक और आकर्षक भविष्यवाणी गुरुत्वाकर्षण तरंगों के अस्तित्व की है। ये स्पेसटाइम में तरंगें हैं जो तेजी से बढ़ते द्रव्यमान के कारण होती हैं, जैसे कि ब्लैक होल या न्यूट्रॉन सितारों का विलय। 2015 में एलआईजीओ द्वारा गुरुत्वाकर्षण तरंगों का प्रत्यक्ष पता लगाना एक बड़ी उपलब्धि थी, जो एक प्रमुख पहलू की पुष्टि करती है आइंस्टीन का सिद्धांत और ब्रह्मांड का अवलोकन करने का एक नया तरीका खोलना।
गुरुत्वाकर्षण तरंगें खगोलविदों को ब्रह्मांड का पता लगाने के लिए एक नया उपकरण प्रदान करती हैं। वे हमें ब्रह्मांड में उन घटनाओं को सुनने की अनुमति देते हैं जो पारंपरिक दूरबीनों के लिए अदृश्य हैं, जैसे कि ब्लैक होल या न्यूट्रॉन सितारों की टक्कर। इससे हमें इन चरम घटनाओं में अभूतपूर्व अंतर्दृष्टि मिली है और ब्रह्मांड की सबसे ऊर्जावान प्रक्रियाओं के बारे में हमारी समझ गहरी हुई है। सामान्य सापेक्षता को समझना न केवल ब्रह्मांडीय घटनाओं के बारे में हमारे ज्ञान को समृद्ध करता है, बल्कि व्यावहारिक अनुप्रयोगों को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए, हमारे वैश्विक पोजिशनिंग सिस्टम जीपीएस सामान्य और विशेष सापेक्षता दोनों के सिद्धांतों पर निर्भर करते हैं। पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले उपग्रहों को जमीन पर मौजूद वस्तुओं की तुलना में कम गुरुत्वाकर्षण खिंचाव का अनुभव होता है और उनकी घड़ियां तेज चलती हैं। सटीक स्थान डेटा प्रदान करने के लिए जीपीएस सिस्टम को इन सापेक्ष प्रभावों को ध्यान में रखना होगा। इन सुधारों के बिना जीपीएस डेटा गलत होगा। यह दर्शाता है कि सैद्धांतिक भौतिकी और प्रौद्योगिकी कितनी गहराई से जुड़ी हो सकती हैं। वास्तविक दुनिया के अनुप्रयोग। सामान्य सापेक्षता केवल पाठ्य पुस्तकों तक सीमित एक सिद्धांत नहीं है, इसके निहितार्थ हमारे दैनिक जीवन और हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली तकनीक तक विस्तारित हैं। सामान्य सापेक्षता के सबसे व्यावहारिक अनुप्रयोगों में से एक ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम या जीपीएस में है। पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले जीपीएस उपग्रह पृथ्वी की सतह पर मौजूद उपग्रहों की तुलना में कमजोर गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र का अनुभव करते हैं। परिणामस्वरूप उनकी घड़ियां जमीन पर मौजूद घड़ियों की तुलना में तेज चलती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि जीपीएस सटीक रहे, इन सापेक्ष प्रभावों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। यदि समायोजन नहीं किया गया तो जीपीएस कई किलोमीटर तक बंद हो जाएगा। यह वास्तविक दुनिया का उदाहरण है कि सामान्य सापेक्षता हमारे दैनिक जीवन को कैसे प्रभावित करती है। यह सुनिश्चित करती है कि नेविगेशन और टाइमिंग सिस्टम सही ढंग से काम करते हैं। जीपीएस से परे सामान्य सापेक्षता ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ को भी प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए, यह ब्रह्मांड संबंधी घटनाओं के हमारे अवलोकन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग के अवलोकन, जहां दूर की वस्तुओं से प्रकाश विशाल वस्तुओं के चारों ओर झुकता है, सामान्य सापेक्षता की भविष्यवाणियों की पुष्टि करता है और ब्रह्मांड में काले पदार्थ के वितरण में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। दूसरा उदाहरण ब्लैक होल का अध्ययन है।
General Relativity द्वारा भविष्यवाणी की गई रहस्यमयी वस्तुएं अनुसंधान का एक प्रमुख क्षेत्र बन गई हैं। ब्लैक होल के अवलोकन, उनके गुरुत्वाकर्षण प्रभाव और उनके विकिरण जैसे आकाशगंगा एम सत्तासी में ब्लैक होल की प्रसिद्ध छवि के माध्यम से ने खगोल भौतिकी के नए क्षेत्रों को खोल दिया है। ये अवलोकन सामान्य सापेक्षता की सीमाओं का परीक्षण करते हैं और चरम स्थितियों में पदार्थ और ऊर्जा के व्यवहार के बारे में सुराग प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त ब्रह्मांड के विस्तार के बारे में सिद्धांत की भविष्यवाणियों ने ब्रह्मांड विज्ञान में महत्वपूर्ण खोजों को जन्म दिया है। ब्रह्मांड के तीव्र विस्तार का अवलोकन, जिसका श्रेय डार्क एनर्जी को जाता है, एक ऐसी घटना है जिसे सामान्य सापेक्षता समझाने में मदद करती है। इस विस्तारित ब्रह्मांड मॉडल ने ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ को बदल दिया है और यह आधुनिक भौतिकी में अनुसंधान का एक प्रमुख क्षेत्र बना हुआ है। सामान्य सापेक्षता का गणितीय सूत्रीकरण। सामान्य सापेक्षता के केंद्र में समीकरण हैं जो बताते हैं कि पदार्थ और ऊर्जा अंतरिक्ष समय के आकार को कैसे प्रभावित करते हैं। ये समीकरण जटिल हैं, लेकिन वे मूल रूप से ब्रह्मांड की ज्यामिति को द्रव्यमान और ऊर्जा की उपस्थिति से जोड़ते हैं। इसे समझने के लिए स्पेसटाइम को एक लचीले, बहुआयामी कपड़े के रूप में कल्पना करें। इस कपड़े को भारी वस्तुओं की उपस्थिति से खींचा और विकृत किया जा सकता है, ठीक उसी तरह जैसे रबर शीट पर रखी एक भारी गेंद इसे मोड़ देती है। जिस तरह से यह कपड़ा मुड़ता और मुड़ता है, उसका वर्णन मीट्रिक टेंसर नामक चीज द्वारा किया जाता है। यह टेंसर एक गणितीय वस्तु है जो हमारे घुमावदार चार आयामी ब्रह्मांड में दूरियों और कोणों को मापने का एक तरीका प्रदान करता है। मीट्रिक टेंसर हमें बताता है कि प्रत्येक बिंदु पर स्पेसटाइम कैसे आकार लेता है। उदाहरण के लिए, यह हमें यह समझने में मदद करता है कि जब स्पेसटाइम किसी विशाल वस्तु द्वारा घुमावदार होता है तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे बदल जाती है। समतल घुमावदार स्थान में दूरियां मापना सरल है, लेकिन घुमावदार स्पेसटाइम में दूरियों की गणना करना उतना आसान नहीं है और मीट्रिक टेंसर हमें इन जटिलताओं को संभालने के लिए उपकरण देता है। स्पेसटाइम की वक्रता का वर्णन विभिन्न वक्रता टेंसरों द्वारा किया जाता है। एक महत्वपूर्ण टेंसर रिक्की वक्रता टेंसर है, जो मापता है कि विभिन्न दिशाओं में कितना स्पेसटाइम फैला या संपीड़ित है।
एक अन्य संबंधित अवधारणा अदिश वक्रता है, जो एक विशिष्ट बिंदु पर स्पेसटाइम की समग्र वक्रता का प्रतिनिधित्व करने वाला एकल मान प्रदान करती है। आइंस्टीन के समीकरण इन वक्रताओं को ब्रह्मांड में मौजूद पदार्थ और ऊर्जा से जोड़ते हैं। अनिवार्य रूप से ये समीकरण बताते हैं कि जिस तरह से स्पेसटाइम घटता है, वह पदार्थ और ऊर्जा की मात्रा और वितरण पर निर्भर करता है। यदि आप अंतरिक्ष समय के कपड़े की कल्पना करते हैं, तो द्रव्यमान और ऊर्जा की मात्रा इस कपड़े के मुड़ने के तरीके को बदल देती है। तारे और ब्लैक होल जैसी विशाल वस्तुएं इस कपड़े में गहरे कुएं बनाती हैं, जबकि हल्की वस्तुएं छोटी तरंगें बनाती हैं। उदाहरण देने के लिए किसी ग्रह या तारे जैसे साधारण गोलाकार द्रव्यमान के मामले पर विचार करें। समीकरण दिखाते हैं कि इस तरह के द्रव्यमान के चारों ओर अंतरिक्ष समय एक पूर्वानुमानित तरीके से कैसे घुमावदार होता है। यह समाधान, जिसे श्वार्ज़चिल्ड समाधान के रूप में जाना जाता है, एक गैर-घूर्णन गोलाकार वस्तु के चारों ओर स्पेसटाइम ज्यामिति का वर्णन करता है। यह हमें ग्रहों की कक्षाओं और विशाल वस्तुओं के पास प्रकाश के व्यवहार जैसी घटनाओं को समझने की अनुमति देता है। ये समीकरण न केवल सैद्धांतिक हैं, बल्कि प्रयोगों के माध्यम से परीक्षण और पुष्टि किए गए हैं। उदाहरण के लिए, जैसा कि आइंस्टीन ने भविष्यवाणी की थी, सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य के चारों ओर प्रकाश का झुकना सामान्य सापेक्षता के लिए प्रारंभिक साक्ष्य प्रदान करता है। बाद में विभिन्न गुरुत्वाकर्षण क्षेत्रों में घड़ियों के सटीक समय या गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने जैसे प्रयोगों ने इन समीकरणों की सटीकता की और पुष्टि की है। संक्षेप में, सामान्य सापेक्षता के गणित में यह वर्णन करना शामिल है कि अंतरिक्ष समय द्रव्यमान और ऊर्जा से कैसे आकार लेता है। प्रमुख गणितीय वस्तुएं जैसे मीट्रिक टेंसर और वक्रता टेंसर हमें इस वक्रता के प्रभावों को समझने और गणना करने में मदद करती हैं। इन समीकरणों का कठोरता से परीक्षण किया गया है और ब्रह्मांड के व्यवहार का वर्णन करने में ये उल्लेखनीय रूप से सटीक साबित हुए हैं। भविष्य की दिशाएं। जैसा कि हम भविष्य की ओर देखते हैं, सामान्य सापेक्षता और इसके निहितार्थों की हमारी समझ को गहरा करने की खोज जारी है। अनुसंधान की एक प्रमुख दिशा एक एकीकृत सिद्धांत खोजना है जो सामान्य सापेक्षता को क्वांटम यांत्रिकी के साथ जोड़ती है।
यह नया सिद्धांत एक व्यापक रूपरेखा प्रदान करेगा, सबसे छोटे कणों से लेकर सबसे बड़ी ब्रह्मांडीय संरचनाओं तक प्रकृति की सभी शक्तियों को समझना। सैद्धांतिक भौतिकी में प्रयास, जैसे कि स्ट्रिंग सिद्धांत और लूप क्वांटम गुरुत्व का उद्देश्य सामान्य सापेक्षता और क्वांटम यांत्रिकी के बीच अंतर को पाटना है। स्ट्रिंग सिद्धांत का प्रस्ताव है कि मौलिक कण बिंदुसमान नहीं हैं, बल्कि छोटे, कंपन करने वाले तार हैं। लूप क्वांटम गुरुत्व स्वयं स्पेसटाइम के क्वांटम गुणों का वर्णन करने का प्रयास करता है। दोनों दृष्टिकोण अभी भी विकास में हैं और उनकी अंतिम मान्यता भविष्य के प्रयोगात्मक और अवलोकन डेटा पर निर्भर करेगी। एक और रोमांचक सीमा गुरुत्वाकर्षण तरंगों का अध्ययन है। इन तरंगों का निरंतर अवलोकन ब्रह्मांड की सबसे ऊर्जावान घटनाओं, जैसे ब्लैक होल विलय और न्यूट्रॉन स्टार टकराव में नई अंतर्दृष्टि प्रदान करेगा। इन तरंगों का पता लगाने और उनका विश्लेषण करने की हमारी क्षमता में सुधार करने के लिए उन्नत डिटेक्टर और वेधशालाएं विकसित की जा रही हैं, जो नई खोजों की क्षमता प्रदान करती हैं। जैसे जैसे प्रौद्योगिकी और ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ आगे बढ़ती है, सामान्य सापेक्षता निस्संदेह आधुनिक भौतिकी की आधारशिला बनी रहेगी। गुरुत्वाकर्षण का इसका सुंदर वर्णन और ब्रह्मांड के बारे में हमारे दृष्टिकोण पर इसका प्रभाव दुनिया भर के वैज्ञानिकों को प्रेरित और चुनौती देता रहता है। सामान्य सापेक्षता का गणितीय सूत्रीकरण। सामान्य सापेक्षता के केंद्र में समीकरण हैं जो बताते हैं कि पदार्थ और ऊर्जा अंतरिक्ष समय के आकार को कैसे प्रभावित करते हैं। ये समीकरण जटिल हैं, लेकिन वे मूल रूप से ब्रह्मांड की ज्यामिति को द्रव्यमान और ऊर्जा की उपस्थिति से जोड़ते हैं। मीट्रिक टेंसर। मीट्रिक टेंसर यह समझने के लिए मौलिक है कि घुमावदार स्पेसटाइम में दूरी और समय को कैसे मापा जाता है। कल्पना कीजिए कि आप अलग-अलग ऊंचाई वाली तनी हुई रबर शीट पर चल रहे हैं। मीट्रिक टेंसर आपको बताता है कि इस शीट के झुकने और खिंचाव को ध्यान में रखते हुए इस शीट पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी को कैसे मापना है। अधिक गणितीय शब्दों में, मीट्रिक टेंसर एक ग्रिड है जो घुमावदार स्थान में फिट होने के लिए ज्यामिति के सामान्य नियमों को समायोजित करता है। वक्रता टेंसर। यह बताने के लिए कि स्पेसटाइम कैसे झुकता है, हम वक्रता टेंसर का उपयोग करते हैं।
ये गणितीय वस्तुएं हैं जो मापती हैं कि विभिन्न बिंदुओं पर स्पेसटाइम कैसे घुमावदार है। कुछ प्रमुख प्रकार हैं। रिक्की वक्रता टेंसर यह टेंसर मापता है कि घुमावदार स्थान से गुजरते समय स्पेसटाइम की एक छोटी गेंद का आयतन कैसे बदलता है। सरल शब्दों में यह हमें बताता है कि द्रव्यमान और ऊर्जा की उपस्थिति स्थानीय स्तर पर स्पेसटाइम को कितना संकुचित या फैलाती है। riemann वक्रता टेंसर यह एक अधिक विस्तृत माप है जो दर्शाता है कि स्पेसटाइम की वक्रता एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर कैसे भिन्न होती है। यह हमें उन जटिल तरीकों को समझने में मदद करता है जिनसे स्पेसटाइम के विभिन्न हिस्से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। यह वर्णन करता है कि जब आप इसे एक छोटे क्षेत्र के चारों ओर घुमाते हैं तो स्पेसटाइम में एक छोटा समांतर चतुर्भुज कैसे विकृत हो जाता है। रिक्की स्केलर यह एक एकल संख्या है जो एक विशिष्ट बिंदु पर स्पेसटाइम की समग्र वक्रता को सारांशित करती है, जो रिक्की वक्रता टेंसर से प्राप्त होती है। यह स्पेसटाइम के आयतन और आकार पर वक्रता के प्रभाव का एक सरल दृश्य प्रदान करता है। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण। ये समीकरण सामान्य सापेक्षता का हृदय हैं और स्पेसटाइम की ज्यामिति को उसके भीतर के पदार्थ और ऊर्जा से जोड़ते हैं। बाईं ओर समीकरण के बाईं ओर रिक्की वक्रता टेंसर और रिक्की स्केलर शामिल है। ये द्रव्यमान और ऊर्जा के कारण अंतरिक्ष समय की वक्रता का वर्णन करते हैं। दाईं ओर समीकरणों के दाईं ओर तनाव ऊर्जा टेंसर की विशेषता है, जो स्पेसटाइम में ऊर्जा और गति के वितरण और प्रवाह का वर्णन करता है। यह टेंसर बताता है कि वहाँ कितना पदार्थ और ऊर्जा है और वे कैसे घूम रहे हैं। ब्रह्मांड संबंधी स्थिरांक को कभी-कभी समीकरण के दाईं ओर शामिल किया जाता है। यह शब्द खाली स्थान की ऊर्जा या वैक्यूम ऊर्जा के लिए जिम्मेदार है। इसे मूल रूप से एक स्थिर ब्रह्मांड की अनुमति देने के लिए पेश किया गया था और बाद में इसे डार्क एनर्जी से जोड़ा गया। आइंस्टाइन के समीकरणों का समाधान। आइंस्टीन के समीकरणों के विभिन्न समाधान ब्रह्मांड के विभिन्न पहलुओं का वर्णन करते हैं। श्वार्ज़चिल्ड समाधान यह एक गोलाकार गैरघूर्णन द्रव्यमान के चारों ओर अंतरिक्ष समय का वर्णन करता है। यह दर्शाता है कि कैसे ऐसी वस्तु के चारों ओर अंतरिक्ष समय की वक्रता गुरुत्वाकर्षण खिंचाव जैसी घटनाएं पैदा करती है, जो ग्रहों को तारों की परिक्रमा करने और ब्लैक होल के निर्माण का कारण बनती है। केर सॉल्यूशन यह एक घूमते हुए द्रव्यमान के चारों ओर के स्पेसटाइम का वर्णन करता है।
यह श्वार्ज़चिल्ड समाधान से अधिक जटिल है और घूमने वाले ब्लैक होल के व्यवहार को समझाने में मदद करता है। फ्रीडमैन लेमैत्रे रॉबर्टसन वॉकर FLRW metric यह एक विस्तारित या सिकुड़ते ब्रह्मांड का वर्णन करता है। इसका उपयोग ब्रह्मांड विज्ञान में बिग बैंग और अंतरिक्ष के विस्तार सहित ब्रह्मांड की बड़े पैमाने की संरचना और विकास को मॉडल करने के लिए किया जाता है। सिद्धांत का परीक्षण। सामान्य सापेक्षता का परीक्षण विभिन्न तरीकों से किया गया है और इन परीक्षणों में अक्सर सिद्धांत के गणितीय ढांचे का उपयोग करके गणना शामिल होती है। गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग विशाल वस्तुओं के चारों ओर प्रकाश के झुकाव की भविष्यवाणी सामान्य सापेक्षता द्वारा की जाती है। झुकने की मात्रा को मापकर हम सिद्धांत की भविष्यवाणियों को सत्यापित कर सकते हैं। पेरिहेलियन प्रीसेशन बुध की कक्षा में मामूली बदलाव, जिसे न्यूटोनियन यांत्रिकी द्वारा पूरी तरह से समझाया नहीं जा सका, सामान्य सापेक्षता द्वारा सटीक भविष्यवाणी की गई है। गुरुत्वाकर्षण तरंगें General Relativity द्वारा भविष्यवाणी की गई बड़े पैमाने पर त्वरित वस्तुओं के कारण होने वाले स्पेसटाइम में तरंगों को सीधे एलआईजीओ द्वारा पता लगाया गया था, जो सिद्धांत की भविष्यवाणियों की पुष्टि करता है कि इस तरह की घटनाओं से स्पेसटाइम कैसे परेशान हो सकता है। चुनौतियां और भविष्य की दिशाएं। जबकि सामान्य सापेक्षता अविश्वसनीय रूप से सफल रही है, इसे चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, खासकर क्वांटम यांत्रिकी के साथ संयोजन में। क्वांटम गुरुत्व के एक ऐसे सिद्धांत की खोज जारी है जो सबसे छोटे पैमाने पर अंतरिक्ष समय का वर्णन कर सकता है, जिसमें जटिल गणित और नए सैद्धांतिक ढांचे शामिल हैं। संक्षेप में, सामान्य सापेक्षता के गणित में टेंसर का उपयोग करके एक गतिशील, घुमावदार स्पेसटाइम का वर्णन करना शामिल है जो वक्रता और विकृतियों को पकड़ता है। ये गणितीय उपकरण हमें यह समझने और भविष्यवाणी करने में सक्षम बनाते हैं कि पदार्थ और ऊर्जा ब्रह्मांड के ढांचे को कैसे प्रभावित करते हैं, जिसका सैद्धांतिक और अवलोकन संबंधी भौतिकी दोनों पर गहरा प्रभाव पड़ता है। सामान्य सापेक्षता के गणित को समझना। स्पेसटाइम को एक चार आयामी कपड़े के रूप में कल्पना करें जो अपने भीतर की वस्तुओं के जवाब में फैलता और झुकता है। यह समझने के लिए कि यह कपड़ा कैसे व्यवहार करता है, हम कुछ प्रमुख गणितीय विचारों का उपयोग करते हैं।
आइए उन्हें सरल शब्दों में तोड़ दें। मीट्रिक टेंसर। मीट्रिक टेंसर को इस लचीले कपड़े के मानचित्र के रूप में सोचें। जैसे एक नक्शा आपको बताता है कि पृथ्वी पर दूरियां कैसे मापें, मीट्रिक टेंसर आपको बताता है कि हमारे घुमावदार अंतरिक्ष समय में दूरियां और समय कैसे मापें। समतल सतह पर दूरियां मापना सरल है, लेकिन स्पेसटाइम के हमारे घुमावदार ढांचे पर चीजें थोड़ी अधिक जटिल हो जाती हैं। मीट्रिक टेंसर हमें यह पता लगाने में मदद करता है कि कपड़ा विभिन्न बिंदुओं पर कितना फैला या संकुचित हुआ है। वक्रता टेंसर। अब यह समझने के लिए कि कपड़ा कैसे झुकता है, हम वक्रता टेंसर का उपयोग करते हैं। यहाँ एक सादृश्य है, कल्पना कीजिए कि आपके पास एक रबर शीट है। यदि आप बीच में एक भारी गेंद रखते हैं तो शीट गेंद के चारों ओर झुक जाती है। यह झुकने का तरीका गेंद के आकार और उसके वजन पर निर्भर करता है। इसी तरह वक्रता टेंसर मापते हैं कि अंतरिक्ष समय सितारों और ग्रहों जैसी विशाल वस्तुओं के चारों ओर कैसे झुकता है। रिक्की वक्रता टेंसर। यह टेंसर हमें बताता है कि कपड़ा किसी विशिष्ट क्षेत्र में कितना फैला या संकुचित हुआ है। यह मापने जैसा है कि जब आप किसी वजन से दबाते हैं तो रबर शीट अलग-अलग दिशाओं में कितनी खींचती है। riemann वक्रता टेंसर। यह एक अधिक विस्तृत माप है। यह कैप्चर करता है कि जैसे-जैसे आप घूमते हैं, कपड़े का झुकाव कैसे बदलता है। कल्पना करें कि यदि आप यह देख सकें कि जब आप वजन को चारों ओर घुमाते हैं तो रबर शीट का मोड़ कैसे बदलता है, यह आपको पूरी तस्वीर देता है कि शीट कैसे मुड़ रही है। रिक्की स्केलर। यह एक एकल संख्या है जो हमें एक बिंदु पर कपड़े की समग्र वक्रता का सारांश देती है। यह एक स्नैपशॉट लेने जैसा है कि रबर शीट एक विशिष्ट स्थान पर कितनी घुमावदार है। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण। ये समीकरण उन नियमों की तरह हैं कि स्पेसटाइम का कपड़ा उस पर रखी वस्तुओं पर कैसे प्रतिक्रिया करता है। वे हमें दिखाते हैं कि पदार्थ और ऊर्जा की उपस्थिति कपड़े के आकार को कैसे बदल देती है। समीकरणों का बायां भाग। यह भाग हमें अंतरिक्ष समय की वक्रता के बारे में बताता है। यह बताता है कि द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा कपड़ा कैसे विकृत होता है। समीकरणों का दाहिना भाग। यह भाग उस पदार्थ और ऊर्जा का वर्णन करता है जो वक्रता का कारण बन रहे हैं।
यह कहने जैसा है, यहाँ रबर शीट पर क्या है, यहाँ बताया गया है कि यह किस प्रकार शीट को मोड़ रहा है। ब्रह्मांड संबंधी स्थिरांक को कभी-कभी शामिल किया जाता है। यह शब्द रिक्त स्थान की ऊर्जा का ही वर्णन करता है। यह कपड़े में एक आधारभूत मोड़ की तरह है जो हमेशा बना रहता है, तब भी जब कोई वस्तु मौजूद नहीं होती। आइंस्टाइन के समीकरणों का समाधान। इन समीकरणों के विभिन्न समाधान विभिन्न परिदृश्यों का वर्णन करते हैं। श्वार्ज़चिल्ड समाधान यह किसी ग्रह या तारे जैसी स्थिर, गोलाकार वस्तु के चारों ओर अंतरिक्ष समय के ताने-बाने का वर्णन करता है। यह हमें यह समझने में मदद करता है कि ग्रह तारों की परिक्रमा कैसे करते हैं और ब्लैक होल कैसे बनते हैं। केर सॉल्यूशन यह एक घूमने वाली वस्तु के चारों ओर के कपड़े का वर्णन करता है, जैसे घूमता हुआ ब्लैक होल। यह अधिक जटिल है और यह समझाने में मदद करता है कि घूमने वाली वस्तुएं स्पेसटाइम को कैसे प्रभावित करती हैं। एफ एल आर डब्ल्यू मीट्रिक यह एक विस्तारित ब्रह्मांड का वर्णन करता है। यह हमें मॉडल बनाने में मदद करता है कि बिग बैंग से लेकर वर्तमान स्थिति तक ब्रह्मांड समय के साथ कैसे विकसित और विकसित हुआ है। सिद्धांत का परीक्षण। हम विभिन्न तरीकों से सामान्य सापेक्षता का परीक्षण करते हैं। गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग जब दूर के तारों से प्रकाश विशाल वस्तुओं के चारों ओर झुकता है तो यह हमारी समझ की पुष्टि करता है कि अंतरिक्ष समय कैसे विकृत होता है। पेरिहेलियन प्रीसेशन बुध की कक्षा में मामूली बदलाव सामान्य सापेक्षता की भविष्यवाणियों से मेल खाता है, जिससे पता चलता है कि सिद्धांत गुरुत्वाकर्षण प्रभावों का सटीक वर्णन करता है। गुरुत्वाकर्षण तरंगें टकराते हुए ब्लैक होल से अंतरिक्ष समय में तरंगों का पता लगाना सिद्धांत की भविष्यवाणियों का प्रत्यक्ष प्रमाण प्रदान करता है। चुनौतियां और भविष्य की दिशाएं। जबकि सामान्य सापेक्षता अविश्वसनीय रूप से सफल रही है, इसे क्वांटम यांत्रिकी, जो बहुत छोटे कणों के व्यवहार का वर्णन करता है, के साथ एकीकृत करना एक चुनौती बनी हुई है। शोधकर्ता इस अंतर को पाटने और ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ को गहरा करने के लिए नए सिद्धांतों की खोज कर रहे हैं। संक्षेप में, सामान्य सापेक्षता यह वर्णन करने के लिए परिष्कृत गणित का उपयोग करती है कि स्पेसटाइम का एक लचीला, चार आयामी कपड़ा उसके भीतर द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा कैसे आकार दिया जाता है।
इस ढांचे ने ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ का गहराई से विस्तार किया है और नई खोजों को प्रेरित करना जारी रखा है। मीट्रिक टेंसर को समझना। मीट्रिक टेंसर क्या है? मीट्रिक टेंसर घुमावदार स्थानों या स्पेसटाइम में दूरियों और कोणों को मापता है। यह उन स्थानों के लिए ज्यामिति के मानक नियमों को समायोजित करता है जो समतल नहीं हैं। यह समझने का एक तरीका प्रदान करता है कि दूरियां और कोण वक्रता द्वारा कैसे विकृत होते हैं। सादृश्य एक घुमावदार सतह का मानचित्र। मीट्रिक टेंसर को समझना। मीट्रिक टेंसर क्या है? मीट्रिक टेंसर घुमावदार स्थानों या स्पेसटाइम में दूरियों और कोणों को मापता है। यह उन स्थानों के लिए ज्यामिति के मानक नियमों को समायोजित करता है जो समतल नहीं हैं। यह समझने का एक तरीका प्रदान करता है कि दूरियां और कोण वक्रता द्वारा कैसे विकृत होते हैं। सादृश्य एक घुमावदार सतह का मानचित्र। किसी शहर के मानचित्र पर विचार करें। यह आपको पृथ्वी की घुमावदार सतह पर दूरियां मापने में मदद करता है। इसी तरह मीट्रिक टेंसर किसी भी घुमावदार स्थान या स्पेसटाइम के लिए मानचित्र के रूप में कार्य करता है। गणना के लिए घुमावदार वास्तविकता को निर्देशांक के एक सेट में अनुवाद करता है। यह कैसे काम करता है? समतल स्थान में दूरियां मापना सरल है। मीट्रिक टेंसर सामान्य यूक्लिडियन ज्यामिति को सरल बनाता है। घुमावदार स्थानों में गोले की सतह की तरह यह वक्रता के लिए समायोजित होता है, जिससे सटीक दूरी और कोण माप की अनुमति मिलती है। समतल स्थान में दूरियां परिचित ज्यामिति का उपयोग करके मापी जाती हैं। मीट्रिक टेंसर सरल है, जो अंतरिक्ष की समतल प्रकृति को दर्शाता है। घुमावदार स्थान में मीट्रिक टेंसर वक्रता का हिसाब रखता है। उदाहरण के लिए, गोले पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी गोले की वक्रता के कारण समतल मानचित्र से भिन्न होती है। मीट्रिक टेंसर के घटक। मीट्रिक टेंसर को मैट्रिक्स के रूप में दर्शाया गया है। विकर्ण तत्व दर्शाते हैं कि दूरियां विभिन्न दिशाओं में कैसे फैलती हैं। ग्लोब पर बिंदुओं के बीच की दूरियां अक्षांश के साथ बदलती रहती हैं। ऑफ विकर्ण तत्व दिखाते हैं कि विभिन्न दिशाएं कैसे परस्पर क्रिया करती हैं। गोले जैसी घुमावदार सतहों में मीट्रिक टेंसर द्वारा पकड़ी गई विभिन्न दिशाओं के बीच संबंध होते हैं। उदाहरण, एक गोले की सतह। पृथ्वी जैसे गोले पर मीट्रिक टेंसर दिखाता है कि वक्रता के कारण दूरियां कैसे बदलती हैं।
भूमध्य रेखा बनाम ध्रुव भूमध्य रेखा के साथ दो बिंदुओं के बीच की दूरी गोले की वक्रता के कारण ध्रुवों के निकट देशांतर रेखाओं से भिन्न होती है। सामान्य सापेक्षता में सामान्य सापेक्षता में मीट्रिक टेंसर बताता है कि स्पेसटाइम द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा कैसे घुमावदार होता है। स्पेसटाइम फैब्रिक यह विवरण देता है कि स्पेसटाइम विशाल वस्तुओं के चारों ओर कैसे झुकता है, जिससे वस्तुओं और प्रकाश के पथ प्रभावित होते हैं। गुरुत्वाकर्षण प्रभाव मीट्रिक टेंसर द्वारा वर्णित स्पेसटाइम की वक्रता के परिणामस्वरूप हम गुरुत्वाकर्षण के रूप में अनुभव करते हैं। मीट्रिक टेंसर की कल्पना करना। अंतरिक्ष समय पर एक लचीली ग्रिड को परिभाषित करने वाले मीट्रिक टेंसर की कल्पना करें। यह ग्रिड द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा विकृत होने के आधार पर दूरियों और कोणों को समायोजित करता है। व्यावहारिक उपयोग। व्यवहार में मीट्रिक टेंसर का उपयोग गणना करने के लिए किया जाता है। ग्रहों की कक्षाएं वर्णन करती हैं कि ग्रह घुमावदार अंतरिक्ष समय में तारों के चारों ओर कैसे घूमते हैं। प्रकाश पथ बताते हैं कि कैसे प्रकाश विशाल वस्तुओं के चारों ओर झुकता है, जिसे गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग के रूप में जाना जाता है। सारांश। घुमावदार स्थानों और स्पेसटाइम को समझने के लिए मीट्रिक टेंसर आवश्यक है। यह उन दूरियों और कोणों को मापने का एक तरीका प्रदान करता है जहां पारंपरिक सपाट ज्यामिति लागू नहीं होती है और हमारे मापों को अंतरिक्ष की वक्रता के अनुसार अनुकूलित करता है। रिक्की टेंसर को समझना। रिक्की टेंसर क्या है? रिक्की टेंसर एक गणितीय वस्तु है जिसका उपयोग सामान्य सापेक्षता के क्षेत्र में यह बताने के लिए किया जाता है कि स्पेसटाइम कितना और किस तरह से घुमावदार है। विशेष रूप से यह इस बात पर ध्यान केंद्रित करता है कि जब आप छोटे क्षेत्रों से गुजरते हैं तो स्पेसटाइम की वक्रता उनके आयतन को कैसे प्रभावित करती है। यह वक्रता से कैसे संबंधित है। रिक्की टेंसर को समझने के लिए यह जानने में मदद मिलती है कि सामान्य सापेक्षता में वक्रता के बारे में दो तरीकों से सोचा जा सकता है। स्थानीय वक्रता स्पेसटाइम का एक छोटा क्षेत्र कितना घुमावदार है। वैश्विक वक्रता संपूर्ण अंतरिक्ष समय कुल मिलाकर कैसे वक्रित है। रिक्की टेंसर एक बिंदु के आसपास छोटे क्षेत्रों में स्पेसटाइम कैसे घटता है, इसका सारांश देकर स्थानीय वक्रता प्रभावों को पकड़ता है।
गणितीय विवरण। गणितीय रूप से रिक्की टेंसर riemann वक्रता टेंसर से लिया गया है, जो वक्रता के सभी पहलुओं का वर्णन करता है। रिक्की टेंसर एक सरलीकृत संस्करण है जो व्यावहारिक परिदृश्यों में वक्रता को समझने का अधिक प्रबंधनीय तरीका प्रदान करता है। riemann वक्रता टेंसर वक्रता का पूर्ण विवरण प्रदान करता है, यह विचार करते हुए कि अंतरिक्ष हर संभव दिशा में कैसे झुकता है। रिक्की टेंसर को कुछ पहलुओं के औसत से riemann टेंसर से व्युत्पन्न किया गया है, जिसमें इस बात पर ध्यान केंद्रित किया गया है कि आयतन वक्रता से कैसे प्रभावित होते हैं। रिक्की टेंसर के घटक। रिक्की टेंसर को एक मैट्रिक्स के रूप में दर्शाया गया है, जिसमें प्रत्येक घटक यह जानकारी देता है कि वक्रता विभिन्न दिशाओं में वॉल्यूम को कैसे प्रभावित करती है। विकर्ण तत्व दिखाते हैं कि विशिष्ट दिशाओं में वक्रता कैसे बदलती है। उदाहरण के लिए, यदि वक्रता एक दिशा में अधिक है, तो यह रिक्की टेंसर के विकर्ण तत्वों में परिलक्षित होगी। ऑफ विकर्ण तत्व दर्शाते हैं कि विभिन्न दिशाओं के बीच वक्रता कैसे संबंधित है। ये तत्व वक्रता की विभिन्न दिशाओं के बीच परस्पर क्रिया का वर्णन करने में मदद करते हैं। भौतिक व्याख्या। भौतिक शब्दों में रिक्की टेंसर बताता है कि एक छोटे से क्षेत्र में कितना स्पेसटाइम सिकुड़ता या विस्तारित होता है। यदि रिक्की टेंसर शून्य है तो इसका मतलब है कि स्पेसटाइम की स्थानीय मात्रा वक्रता से महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित नहीं होती है। यदि यह शून्य नहीं है तो यह इंगित करता है कि वक्रता उस क्षेत्र में आयतन को प्रभावित करती है। सकारात्मक रिक्की टेंसर इंगित करता है कि उस क्षेत्र में स्पेसटाइम अनुबंधित है, जिसे गुरुत्वाकर्षण स्रोतों से जोड़ा जा सकता है। नकारात्मक रिक्की टेंसर इंगित करता है कि उस क्षेत्र में स्पेसटाइम का विस्तार होता है, जो कम घनत्व या वैक्यूम के क्षेत्रों से संबंधित हो सकता है। सामान्य सापेक्षता में आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरणों में रिक्की टेंसर यह समझने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है कि पदार्थ और ऊर्जा स्पेसटाइम को कैसे प्रभावित करते हैं। आइंस्टीन के फील्ड समीकरण स्पेसटाइम में पदार्थ और ऊर्जा के वितरण के लिए रिक्की टेंसर और उसके ट्रेस रिक्की स्केलर से संबंधित हैं। आइंस्टीन टेंसर रिक्की टेंसर और मीट्रिक टेंसर को मिलाकर एक संपूर्ण विवरण तैयार करता है कि स्पेसटाइम वक्रता पदार्थ और ऊर्जा से कैसे प्रभावित होती है। रिक्की टेंसर की कल्पना करना। स्पेसटाइम को एक लचीली रबर शीट के रूप में कल्पना करें। रिक्की टेंसर हमें बताता है कि यह शीट स्थानीय स्तर पर कैसे खिंची या संकुचित होती है।
यदि आप शीट पर कोई वस्तु रखते हैं तो यह स्थानीय विकृतियां पैदा करेगा। रिक्की टेंसर इन विकृतियों को इस आधार पर पकड़ता है कि शीट का स्थानीय आयतन कितना बदलता है। व्यावहारिक उदाहरण। Black hole Ricci tensor black hole के चारों ओर वक्रता का वर्णन करने में मदद करता है, जहां स्पेसटाइम काफी विकृत होता है। ब्रह्मांड विज्ञान। ब्रह्मांड विज्ञान में रिक्की टेंसर ब्रह्मांड की बड़े पैमाने की संरचना को मॉडल करने में मदद करता है, जिसमें यह कैसे फैलता है या सिकुड़ता है। सारांश। रिक्की टेंसर सामान्य सापेक्षता में यह समझने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है कि स्पेसटाइम को स्थानीय तरीके से कैसे घुमाया जाता है। यह riemann टेंसर द्वारा वर्णित जटिल वक्रता को सरल बनाता है, इस पर ध्यान केंद्रित करता है कि वक्रता वॉल्यूम को कैसे प्रभावित करती है और इस प्रकार पदार्थ और ऊर्जा के वितरण के लिए स्पेसटाइम ज्यामिति से संबंधित में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। किसी शहर के मानचित्र पर विचार करें। यह आपको पृथ्वी की घुमावदार सतह पर दूरियां मापने में मदद करता है। इसी तरह मीट्रिक टेंसर किसी भी घुमावदार स्थान या स्पेसटाइम के लिए मानचित्र के रूप में कार्य करता है, गणना के लिए घुमावदार वास्तविकता को निर्देशांक के एक सेट में अनुवाद करता है। यह कैसे काम करता है? समतल स्थान में दूरियां मापना सरल है। मीट्रिक टेंसर सामान्य यूक्लिडियन ज्यामिति को सरल बनाता है। घुमावदार स्थानों में गोले की सतह की तरह यह वक्रता के लिए समायोजित होता है, जिससे सटीक दूरी और कोण माप की अनुमति मिलती है। समतल स्थान में दूरियां परिचित ज्यामिति का उपयोग करके मापी जाती हैं। मीट्रिक टेंसर सरल है, जो अंतरिक्ष की समतल प्रकृति को दर्शाता है। घुमावदार स्थान में मीट्रिक टेंसर वक्रता का हिसाब रखता है। उदाहरण के लिए, गोले पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी गोले की वक्रता के कारण समतल मानचित्र से भिन्न होती है। मीट्रिक टेंसर के घटक। मीट्रिक टेंसर को मैट्रिक्स के रूप में दर्शाया गया है। विकर्ण तत्व दर्शाते हैं कि दूरियां विभिन्न दिशाओं में कैसे फैलती हैं। ग्लोब पर बिंदुओं के बीच की दूरियां अक्षांश के साथ बदलती रहती हैं। ऑफ विकर्ण तत्व दिखाते हैं कि विभिन्न दिशाएं कैसे परस्पर क्रिया करती हैं। गोले जैसी घुमावदार सतहों में मीट्रिक टेंसर द्वारा पकड़ी गई विभिन्न दिशाओं के बीच संबंध होते हैं। उदाहरण, एक गोले की सतह। पृथ्वी जैसे गोले पर मीट्रिक टेंसर दिखाता है कि वक्रता के कारण दूरियां कैसे बदलती हैं।
भूमध्य रेखा बनाम ध्रुव भूमध्य रेखा के साथ दो बिंदुओं के बीच की दूरी गोले की वक्रता के कारण ध्रुवों के निकट देशांतर रेखाओं से भिन्न होती है। सामान्य सापेक्षता में सामान्य सापेक्षता में मीट्रिक टेंसर बताता है कि स्पेसटाइम द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा कैसे घुमावदार होता है। स्पेसटाइम फैब्रिक यह विवरण देता है कि स्पेसटाइम विशाल वस्तुओं के चारों ओर कैसे झुकता है, जिससे वस्तुओं और प्रकाश के पथ प्रभावित होते हैं। गुरुत्वाकर्षण प्रभाव मीट्रिक टेंसर द्वारा वर्णित स्पेसटाइम की वक्रता के परिणामस्वरूप हम गुरुत्वाकर्षण के रूप में अनुभव करते हैं। मीट्रिक टेंसर की कल्पना करना। अंतरिक्ष समय पर एक लचीली ग्रिड को परिभाषित करने वाले मीट्रिक टेंसर की कल्पना करें। यह ग्रिड द्रव्यमान और ऊर्जा द्वारा विकृत होने के आधार पर दूरियों और कोणों को समायोजित करता है। व्यावहारिक उपयोग। व्यवहार में मीट्रिक टेंसर का उपयोग गणना करने के लिए किया जाता है। ग्रहों की कक्षाएं वर्णन करती हैं कि ग्रह घुमावदार अंतरिक्ष समय में तारों के चारों ओर कैसे घूमते हैं। प्रकाश पथ बताते हैं कि कैसे प्रकाश विशाल वस्तुओं के चारों ओर झुकता है, जिसे गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग के रूप में जाना जाता है। सारांश। घुमावदार स्थानों और स्पेसटाइम को समझने के लिए मीट्रिक टेंसर आवश्यक है। यह उन दूरियों और कोणों को मापने का एक तरीका प्रदान करता है जहां पारंपरिक सपाट ज्यामिति लागू नहीं होती है और हमारे मापों को अंतरिक्ष की वक्रता के अनुसार अनुकूलित करता है। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरणों को समझना। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण क्या है? आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण बताते हैं कि पदार्थ और ऊर्जा स्पेसटाइम की वक्रता को कैसे प्रभावित करते हैं। वे दिखाते हैं कि द्रव्यमान और ऊर्जा की उपस्थिति अंतरिक्ष समय की ज्यामिति को कैसे प्रभावित करती है, जिसे हम गुरुत्वाकर्षण के रूप में देखते हैं। सामान्य प्रपत्र फील्ड समीकरण हैं। आइंस्टीन टेंसर जी स्पेसटाइम की वक्रता का प्रतिनिधित्व करता है। तनाव ऊर्जा टेंसर टी पदार्थ और ऊर्जा के वितरण का प्रतिनिधित्व करता है। गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी एक स्थिरांक जो गुरुत्वाकर्षण की शक्ति को मापता है। प्रकाश की गति सी एक स्थिरांक जो उस गति को मापता है जिस पर प्रकाश यात्रा करता है। इनके बीच का संबंध आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरणों द्वारा दिया गया है, जो अंतरिक्ष समय की वक्रता को द्रव्यमान और ऊर्जा के वितरण से जोड़ता है।
आइंस्टीन टेंसर। आइंस्टीन टेंसर जोड़ता है। रिक्की टेंसर आर स्थानीय वक्रता को मापता है, इस पर ध्यान केंद्रित करता है कि छोटी मात्राएं वक्रता से कैसे प्रभावित होती हैं। Ricci scalar R Ricci tensor से प्राप्त एक एकल मान जो स्पेसटाइम की समग्र वक्रता का प्रतिनिधित्व करता है। मीट्रिक टेंसर जी स्पेसटाइम के ज्यामितीय गुणों का वर्णन करता है। तनाव ऊर्जा टेंसर। तनाव ऊर्जा टेंसर वर्णन करता है ऊर्जा घनत्व प्रति इकाई आयतन में कितनी ऊर्जा मौजूद है। संवेग घनत्व स्पेसटाइम में संवेग कैसे वितरित किया जाता है। दबाव और तनाव। दबाव और तनाव स्पेसटाइम वक्रता को कैसे प्रभावित करते हैं। व्याख्या। किसी बिंदु पर स्पेसटाइम की वक्रता उस बिंदु पर मौजूद ऊर्जा और गति की मात्रा और प्रकार से संबंधित होती है। अधिक पदार्थ या ऊर्जा अधिक वक्रता की ओर ले जाती है, जिसके परिणामस्वरूप एक मजबूत गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र बनता है। समीकरणों का समाधान। विभिन्न समाधान विभिन्न गुरुत्वाकर्षण घटनाओं का वर्णन करते हैं। श्वार्ज़चिल्ड सॉल्यूशन एक गैर-घूर्णन, गोलाकार रूप से सममित द्रव्यमान के आसपास के स्पेसटाइम का वर्णन करता है। केर सॉल्यूशन एक घूमते हुए ब्लैक होल के चारों ओर के स्पेसटाइम का वर्णन करता है। फ्रीडमैन समीकरण ब्रह्मांड विज्ञान में ब्रह्मांड के विस्तार का वर्णन करते हैं। अनुप्रयोग। ब्लैक होल ब्लैक होल के गुणों और अस्तित्व की भविष्यवाणी करते हैं। ब्रह्मांड विज्ञान ब्रह्मांड की बड़े पैमाने की संरचना और विकास की व्याख्या करें। गुरुत्वीय तरंगें अंतरिक्ष समय में तेजी से बढ़ते द्रव्यमान के कारण होने वाले तरंगों की भविष्यवाणी करती हैं। सारांश। गुरुत्वाकर्षण को समझने के लिए आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरण मौलिक हैं। वे पदार्थ और ऊर्जा के वितरण को स्पेसटाइम की वक्रता से जोड़ते हैं, विभिन्न स्थितियों में गुरुत्वाकर्षण प्रभावों को समझने के लिए एक व्यापक रूपरेखा प्रदान करते हैं। समापन नोट। आइंस्टीन के क्षेत्र समीकरणों और सामान्य सापेक्षता के सिद्धांतों को समझने से गुरुत्वाकर्षण और ब्रह्मांड की प्रकृति में गहन अंतर्दृष्टि मिलती है। ये समीकरण न केवल अंतरिक्ष और समय के बारे में हमारे दृष्टिकोण को नया आकार देते हैं, बल्कि आधुनिक ब्रह्मांड विज्ञान और खगोल भौतिकी के लिए आधार भी प्रदान करते हैं। यह पता लगाने से कि पदार्थ और ऊर्जा अंतरिक्ष समय की वक्रता को कैसे प्रभावित करते हैं, हम उन ब्रह्मांडीय घटनाओं की गहरी सराहना प्राप्त करते हैं जो हमारे ब्रह्मांड को आकार देते हैं।
सामान्य सापेक्षता के केंद्र में इस यात्रा में शामिल होने के लिए धन्यवाद। हमें उम्मीद है कि इस अन्वेषण ने गुरुत्वाकर्षण भौतिकी की जटिल लेकिन आकर्षक दुनिया पर प्रकाश डाला है और आधुनिक विज्ञान के क्षेत्र में आगे की जिज्ञासा और अध्ययन को प्रेरित किया है। Goodbye. Please share, subscribe and comment.